ग्यारह सीटों पर नाम तय। जी हां, चेहरों से आप समझ गए होंगे कि बात कांग्रेस की हो रही है। Chhattisgarh में Congress ने सभी 11 Lok Sabha सीटों पर प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए हैं। ये दावा दिल्ली में हुई स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक के बाद पार्टी के जो तमाम नेता हैं वो कर रहे हैं। लगे हाथ प्रदेश की सभी 11 Lok Sabha सीटों पर Congress ने भी दावा ठोक दिया है। पार्टी नेताओं का कहना है कि भले ही हम विधानसभा चुनाव में हार गए, लेकिन Lok Sabha की सभी 11 सीटें जीतने का दावा किया जा रहा है। एक रिपोर्ट देखिए।
Chhattisgarh Congress ने प्रदेश की सभी 11 सीटों पर अपने उम्मीदवार तय कर दिए हैं। ये दावा है कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष रजनी पाटिल का। उम्मीदवारों के नाम तय करने का दावा करते ही रजनी पाटिल ने प्रदेश की सभी 11 Lok Sabha सीटें जीतने का दावा कर दिया। दिल्ली में Chhattisgarh कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई, जिसमें प्रदेश के तमाम आला नेताओं ने केंद्रीय नेतृत्व के साथ मंथन किया। उसके बाद बयान आया, नाम तय हो गए, क्लीन स्वीप करने जा रहे हैं।
बिल्कुल हम जीतने जा रहे हैं, अच्छे से अच्छे वोटों से हम आएंगे, Chhattisgarh हम हमारी तरफ लाएंगे Lok Sabha में।
सभी सीटें क्लियर हो गई मैम? अब सीईसी में जाएंगी?
सभी सीटें क्लियर हो गई, अब सीईसी में जाएंगे।
अब पैनल बनाया मैम कुछ सीटों पर?
नहीं, अभी इतना, अ, जहाँ पे हमें थोड़ा लगता है कि पूछना है, निर्देश लेना है, उसके लिए पैनल बना है। बाकी सब
मैम क्या उम्मीद है ग्यारह सीटों में कितनी सीटें आ रही हैं कांग्रेस को?
बड़े
अभी वो तो मैं अभी यहाँ नहीं बता सकती, लेकिन मैं आज पूछेंगे तो ग्यारह से ग्यारह हम जीतने वाले हैं।
Chhattisgarh के पूर्व डिप्टी सीएम रहे टीएस सिंहदेव ने भी कहा कि सभी सीटों पर नाम तय हैं, लेकिन जहां दावेदार एक से अधिक होंगे उन सीटों पर दोबारा चर्चा जरूर होगी। लगे हाथ उन्होंने ये भी कहा कि प्रदेश के बड़े नेता चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन खुद चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया।
अब दोबारा स्क्रीनिंग कमेटी की मीटिंग होगी सर?
मुझे नहीं लगता।
फाइनल हो गई अब?
हाँ, जहां एक से ज्यादा नाम होंगे तो उसकी फीडबैक ले सकते हैं।
तो सीईसी का सर, वो तो सीईसी तय करेंगे।
सीईसी के पहले सारा फीडबैक लेके सीईसी फाइनल।
क्या उम्मीद है कब तक सर सीईसी होगी?
क्या पार्टी के
आप भी
पैनल बना लिए गए क्या
मैं
तो सीईसी के मेंबर हैं।
सर?
सर, आ, क्या बड़े नेता पार्टी के चुनाव लड़ेंगे Chhattisgarh के मुख्य चेहरे जो हैं?
लड़ सकते हैं, लड़ सकते हैं।
आप भी हैं उसमें सर?
मैं पारिवारिक कारण है, व्यक्तिगत कुछ कारण है।
बघेल साहब करेंगे?
संभावना तो माननी चाहिए।
स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक से बाहर निकले प्रदेश प्रभारी सचिन पायलट भी आत्मविश्वास से लबरेज नजर आए। उन्होंने दावा किया, भले ही हम विधानसभा चुनाव हार गए, लेकिन Lok Sabha की सभी 11 सीटें जरूर जीतेंगे।
खुले माहौल में चर्चा करी है और 11 की 11 सीटों के ऊपर अच्छा माहौल Congress के पक्ष में है और जो विनेबल कैंडिडेट्स हैं उनको शॉर्टलिस्ट हम लोगों ने किया है और चर्चा करी है और एक ही क्राइटेरिया है कि कैसे हम Lok Sabha का चुनाव जीतें। Chhattisgarh में हम विधानसभा चुनाव नहीं जीत पाए थे, लेकिन हमारा जो वोट का डिफरेंस था वो एक डेढ़ परसेंट का था, बहुत ज़्यादा नहीं है। और जो नई सरकार बनी है वो अपने वादे पूरे करने में पूरी तरह फेल हो चुकी है और 10 साल की जो केंद्र की सरकार है उसकी रिपोर्ट भी लोग देख रहे हैं।
जिस तरह से Chhattisgarh बीजेपी में सरगर्मी नजर आ रही थी, लग रहा था कि विधानसभा की तरह लोकसभा चुनाव के लिए भी वो सबसे पहले उम्मीदवार घोषित करेगी, लेकिन कांग्रेस के मौजूदा दावे बता रहे हैं कि इस मामले में उसने बढ़त बना ली है। हालांकि अभी नाम का खुलासा नहीं हुआ, इस लिहाज से कैंडिडेट घोषित करने के मामले में कम से कम कांटे की टक्कर जरूर है। दिल्ली से News18 के लिए अशरफ काजमी की रिपोर्ट।